हेलो दोस्तों, welcome to civil Mantra. आज हम mathematics 4 में सीखेंगे मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर। हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि using the method of least square fit a curve of the form, हमारा एक्सपोनेंशियल एक हमारा फॉर्म दिया है fitting का, टू the following data. हमें क्या करना है, मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर के द्वारा इसको क्या करना है, फाइंड करना है। तो देखते हैं हमारा प्रॉब्लम किस तरीके से सॉल्व होगा। एग्जाम में दोस्तों अक्सर आपके 10 नंबर में पूछा जाता है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो इसका रूल क्या है, ये हमारा क्या है, एक एक्सपोनेंशियल फॉर्म में है। तो जैसा कि हमारा गिवन है y equal to क्या हमारा गिवन है, y equal to a b x। हमने क्या किया, इस पे log ले लिया दोनों तरफ, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, log y equal to log a b x। अब इसको जब हम ब्रेक करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, log y हो जाएगा और log a plus x log b हो जाएगा। ओके, ये log का बेसिक रूल होता है। मैंने मान लिया जो हमारा log y है उसको मैंने कैपिटल Y मान लिया, और हमारा जो log a है उसको मैंने कैपिटल A मान लिया, और जो हमारा log b है उसको मैंने कैपिटल B मान लिया, और जो हमारा स्मॉल x है उसको मैंने कैपिटल X मान लिया। जब मैंने मान लिया तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको लिख सकता हूं y equal to a plus यहाँ पे x हो गया, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, b है, तो मैं इसको bx लिख सकता हूं। ठीक है, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो इसके बाद हमें करना क्या होता है, हमें x का मल्टीपल करना होता है, सिग्मा दिखाना होता है कि हमें किस तरीके से आगे हम मूव करेंगे। तो मैंने अगर इसको समेशन इसका लिया तो समेशन y हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा n a plus हमारा एक तरीके से b हमारा कांस्टेंट है, सिग्मा समेशन x हो जाएगा। ठीक है, ये वाला हमने x लिया। ठीक है, यहाँ के बाद देखो एक बार हम क्या करते हैं, x का और मल्टीपल करते हैं। तो हमने क्या किया, जब इसका समेशन लिया इसके बाद तुम्हारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे xy हो जाएगा, और ये n यानी कई बार जा रहा है तो हमारा क्या हो जाएगा a, क्योंकि हमने x का मल्टीपल किया हुआ है तो यहाँ पे x हो जाएगा, x हो जाएगा। ठीक है, और ये हमारा हो जाएगा plus b summation x square. Okay, अब क्या करना है, इस वैल्यू को और इस इक्वेशन को हमें क्या करना है, फाइंड करना है, यानी दोनों इक्वेशन की वैल्यू को हमें फाइंड करना है और फाइनली a और b का वैल्यू को फाइंड करना है। तो अब हम टेबल की हेल्प लेंगे। टेबल की हेल्प किस तरीके से लेंगे, x हमारा कितना गिवन है, 2 3 4 5 और 6। ये दोस्तों जितने भी हमारा स्टैटिक्स में इस तरीके का हमारा क्वेश्चन आता है, fitting का आता है, मेथड ऑफ लीस्ट स्क्वायर का, वो ऐसे ही रूल में क्या होगा, ब्रेक होगा और इजिली वे में हम क्या कर सकते हैं, वैल्यू को फाइंड करते हैं और सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो हमारा x है, यहाँ पे हमारा क्या है, y given है कितना, 8.3 15.4, 33.1 और 5 कितना है 65.2 एंड 127.4। ओके, इसके बाद देखो इसका अगर हम पूरा समेशन लें x का, क्योंकि ये हमें जरूरत पड़ेगा, तो इसको अगर हम ऐड करते हैं पूरा तो ये कितना हो जाएगा 3 2 5 और 5 4 9 6 5 11 यानी 20। ठीक है, ये हमें 20 मिल गया। अब देखो हमने माना क्या है, y equal to मान लिया हमने log y है, यही माना है हमने। यहाँ पे देखो y equal to हमने log y माना है। अभी हम log अगर y को फाइंड करें तो log 8.3। ठीक है, अब देखो कैल्सी से देखो फाइंड करो, ये हमारा क्या आ जाएगा log, ये हमारा log है, हमने ब्रैकेट लगाया कितना 8.3, कितना आएगा देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कितना है ये 0.919। ठीक है, तो यहाँ पे कितनी वैल्यू आएगी 0.919। इसी तरीके से 15.4 का फाइंड करेंगे, लॉग हमने लगाया, ब्रैकेट लगाया 15.4 ब्रैकेट क्लोज, कितना आ गया हमारा 1.187। ठीक है, 75। ठीक है, आप टर्म तक लिख सकते हैं 1.187। ठीक है, तो इस तरीके से क्या करना है, सारी वैल्यू को क्या करना है फाइंड कर लेना है। अगर हम इसकी वैल्यू को फाइंड करेंगे तो यहाँ पे हमें मिलेगा 1.5138 और यहाँ पे हमें मिलेगा 1.8142 और इसका वैल्यू आएगा 2.1052। ठीक है, अब क्या करना है, इसका पूरा सिग्मा फाइंड करना है समेशन, तो y equal to हमारा पूरा जो समेशन आएगा इसका वो आएगा 7.5455। ठीक है, यहां तक आप कैलकुलेट कर लेंगे। इसके बाद हमें एक चीज और चाहिए, हमें यहाँ पे x square भी चाहिए। दिख रहा होगा आपको ये इक्वेशन को एक तरीके से हमें सॉल्व करना है इस टेबल की हेल्प से। ठीक है, अब हमें क्या करना चाहिए, एक्स स्क्वायर चाहिए, इसका स्क्वायर कर देंगे तो हमारा कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, 9 हो जाएगा और ये 16 हो जाएगा, 25 और 6 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 36 हो जाएगा। ये भी हमें समेशन चाहिए, तो हमने एक्स स्क्वायर जब लिया, एक्स स्क्वायर तुम्हारा कितना रह गया 90 आ गया। ओके, हमें देखो एक्स और वाई भी चाहिए, एक्स और वाई चाहिए। ठीक है, तो एक्स वाई को फाइंड करो। अब हमारा y कौन सा लेना है, ये वाला y लेना है और ये हमारा हो गया x। X और y को क्या करो, मल्टीपल कर दो। तो हम जब मल्टीपल करेंगे तो यहाँ पे हमें कितना मिलेगा 1.838 मिलेगा, यहाँ पे कितना मिलेगा 3.561 मिलेगा। ठीक है, इस तरीके से क्या करेंगे आप सबको मल्टीपल कर देंगे तो यहाँ पे 6.0732 मिलेगा और जब इसका मल्टीपल करेंगे x और y का तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा 9.0710 एंड 12.6312। हमें चाहिए क्या, सिग्मा एक्स और वाई चाहिए, तो यहाँ पे आ जाएगा समेशन इसका पूरा 1812। ओके, यहां तक हमने इजीली फाइंड कर लिया, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। अब इस इक्वेशन को बनाओ, क्या कह रहा है सिग्मा वाई। अब देखो सिग्मा वाई कितना है 7.5, तो हमारी इक्वेशन किस तरीके से बनेगी देखो 7.545 और 5 वैल्यू पुट कर दिया। एन मतलब क्या है, कितना पूरा काउंट है, 1 2 3 4 5, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा। यहाँ पे क्या है ए है, वो ए हो जाएगा, प्लस बी, बी हमारा एज it is रहेगा। अब यहाँ कह रहा है सिग्मा एक्स, समेशन एक्स पूरा कितना 20 है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा। एक इक्वेशन ये बन गई। अब इसी तरीके सेकंड इक्वेशन बनाओ, सिग्मा एक्स वाई कह रहा है, तो सिग्मा एक्स वाई कितना है 33.18212, यानी 33.1812 है। ये हमारा हो गया इक्वल। अब कह रहा है कि ए सिग्मा एक्स यानी 20a हो जाएगा, कितना हो जाएगा 20a plus b x square, यहाँ पे एक्स स्क्वायर कितना है 19, यानी ये हो जाएगा 19b। अब हमें यहाँ पे चाहिए क्या, ये एक इक्वेशन हमारी ये बन गई, एक इक्वेशन हमारी ये बन गई, हमें चाहिए क्या होता है ए और बी हम निकाल लेंगे, तो हमारा ये फॉलोइंग जो हमारा इक्वेशन है स्टैंडर्ड बन जाएगी, रिक्वायर्ड इक्वेशन। अब क्या हुआ, ये हमारी इक्वेशन बन गई। इस इक्वेशन को क्या करेंगे हम कैल्सी के हेल्प से सॉल्व करेंगे। ये रही हमारी कैल्सी। तो करना क्या आपको, यहाँ पे मोड पे जाना है। अब यहाँ पे देखो इक्वेशन मिलेगा, ये इक्वेशन मिल गया, 1 हमने दबाया। हमें कितने कांस्टेंट चाहिए, 2 का, यानी ए और बी फाइंड करना है, तो 2 दबा दो, यहाँ पे हो गया। अब मांग रहा है a1, a1 कितना होता है 5, 5, फिर इक्वल दबाया हमने, ठीक है। यहाँ देखो इक्वल के बाद क्या है 20, ये हमने 20 किया। हमारा जो C1 होता है ये कितना है 7.5455, ठीक है, ये कर दिया। A2 मांग रहा है, ये हो गया 20 इक्वल 90 इक्वल C2 33.1812। अब देखो x का वैल्यू आ गया, दिख रहा होगा आपको x का, यानी a का वैल्यू आ गया, कह रहा है ये 0.309, ठीक है। फिर एक बार इक्वल दबाओ, y का वैल्यू भी आ गया, मतलब b का वैल्यू भी आ गया 0.299। हमें क्या देखो इजीली फाइंड हो गया a और b। अब एक चीज देखो आप, जो हमने यहाँ पे a माना है ये क्या है, log 10 base a है, यही है ना। तो अगर हमें ये a वाला चाहिए तो हमें एंटी लॉग इसका लेना पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ पे अगर हम a को निकालेंगे तो यहाँ पे जब इस साइड जाएगा तो क्या आएगा, एंटी लॉग आएगा, एंटी लॉग 0 पॉइंट यानी a जो भी वैल्यू फाइंड किया है। तो हमें करना क्या है, इसका एंटी लॉग लेना है। तो यहाँ पे हमें अब a को फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, a anti एंटीलॉग ए, ए मतलब क्या, ए बी जो भी रहेगा। तो हमें अभी क्या करना है, इसका एंटीलॉग लेना है। अब देखो एंटीलॉग कैसे लेंगे कैलसी से। अब यहाँ पे देखो ये एक शिफ्ट का ऑप्शन है, यहाँ पे दबाओ शिफ्ट, यहाँ पे देखो एस आ गया। अब कर लो लॉग, ये लॉग ले लिया, लगाओ ब्रैकेट, किसका वैल्यू चाहिए 0.309 का, 0.309, ये रहा ब्रैकेट, ये आ गई एंटीलॉग की वैल्यू कितनी आ गई, यानी जो ए हमें मिल गया वो कितना मिल गया 2.0 और 3। ओके, कोई डाउट? इसी तरीके से फाइंड कर लो बी को। बी के लिए एंटी लॉग कैसे लेना पड़ेगा, ये वाला हमने इसको फिर से किया। अब देखो लॉग, अभी लॉग नहीं लगा, फिर से लगाओ शिफ्ट, ये दबाओ, ये आ गया एंटी लॉग, कितना 0.29 और 9, ये ब्रैकेट किया क्लोज, ये आ गया एंटी लॉग का वैल्यू 1.9 और 9। ठीक है, एक और लगा दो मन करे तो 0, यानी ए और बी हमें क्या हो गया यहां से फाइंड हो गया। हमें चाहिए क्या था, y equal to क्या था, ए बी की पावर x। हमें अब देखो इजी मिल, एक मिल गया 2.03 और हमें b कितना मिल गया 1.99 x। तो ये हो गया हमारा दोस्तों फाइनल आंसर। इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, lest square method का यूज करके जो उसकी फिटिंग है, कर्व ऑफ the fitting है एक्सपोनेंशियल का, फाइंड कर सकते हैं। Thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज दोस्तों चैनल को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें।